हेलो गाइस, नमस्कार। मैं BHAVESH GAJPAL आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Lakshya with BHAVESH GAJPAL में। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बाजू में जो बेल आइकॉन है उसे प्रेस करें और यदि वीडियो पसंद आता है तो वीडियो के अंत में इसे लाइक जरूर करें। बाकी के वीडियो प्राप्त करने के लिए आप टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ें, Lakshya with BHAVESH GAJPAL लिख के सर्च करेंगे तो टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। साथ ही आप प्लेलिस्ट या डिस्क्रिप्शन बॉक्स का भी सहारा ले सकते हैं, बाकी के वीडियो के लिंक उसमें दिए हुए हैं। तो आज जनजातियों का पार्ट 15 हम पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम अगरिया जनजाति के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब तक मैंने 14 वीडियो बना रखे हैं, प्लेलिस्ट में अलग से इसका फोल्डर है 14 जनजाति का। सभी वीडियो मैंने, अ, व्हाइट बोर्ड पे बनाए हुए हैं, लेकिन अभी समय के अभाव में मैं इसे कॉपी पेन की सहायता से ही, अ, पीडीएफ के फॉर्म में बना रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए देखते हैं 15वें जनजाति अगरिया जनजाति के बारे में। वीडियो में अंत तक बने रहेंगे तो बहुत सारे नए नए फैक्ट आपको जानने जरूर मिलेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं विशेष क्या है इन जन-, इस जनजाति के बारे में। तो यह जो जनजाति है ना, यह मध्य सांस्कृतिक क्षेत्र, मध्य सांस्कृतिक क्षेत्र का तात्पर्य है मध्य, छत्तीसगढ़ का मध्य वाला भाग, ठीक है, में पाई जाने वाली जनजाति है। छत्तीसगढ़ के अलावा यह मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश में भी अगरिया के नाम से पाई जाती है, जबकि बिहार में इसे असुर जनजाति कहते हैं। अगरिया के नाम से नहीं मिलकर क्या मिलती है, असुर के नाम से मिलती है, ठीक है। अब देखते हैं सेंसस, जनसंख्या। 2011 की जनगणना के आधार पर इनकी जनसंख्या कुल सड़सठ हजार एक सौ छियानवे है, 67196, ठीक है, सड़सठ हजार sixty seven thousand one hundred ninety six है, ठीक है, सड़सठ हजार एक सौ छियानवे है जिन तथा साक्षरता 2011 की जनगणना के आधार पर इनकी साक्षरता, कुल साक्षरता 47% है, पुरुषों की साक्षरता सत्तावन दशमलव दो है और महिलाओं की साक्षरता 37 परसेंटाइल है। स्थान, ये जो मुख्य रूप से बिलासपुर जिला, कवर्धा, सरगुजा, कोरिया, जशपुर और साथ ही साथ आदि जिले जैसे कि रायपुर जिले में भी मिलती है जनजाति। मध्य क्षेत्र में रायपुर जिला, बिलासपुर, कवर्धा, सरगुजा, कोरिया और जशपुर जिले में भी यह जनजाति कुछ मात्रा में पाई जाती है, ठीक है, अगरिया जनजाति। अब देखते हैं उत्पत्ति। तो इन जनजातियों की उत्पत्ति के तो सोर्स, ठीक है, मानक नहीं है, लेकिन कुछ किंवदंतियाँ, कुछ कहानियां हैं, इनके आधार पर इनकी उत्पत्ति मानी जाती है। तो देखते हैं, यह छोटी द्रविडियन जनजाति है, द्रविड़ श्रेणी की जनजाति है, जिसमें गोड़ों की एक शाखा माना जाता है, ठीक है, ये गोड़ों की एक शाखा है। तो गोड़ के ना दो भाई हुआ करते थे, उनमें से मैं जैसे हर, अ, जनजाति में कुछ किंवदंतियाँ, कुछ कहानियाँ जरूर पढ़ाता हूँ, जिससे आपको जनजाति ज़्यादा याद हो सके। तो <clears throat> गोड़ों की, अ, गोड़ों के जनजाति में दो भाई हुआ करते थे, ठीक है, उनमें से छोटा भाई घर छोड़कर भाग जाता है और ऐसे जंगल में गुजर बसर करने लगता है। जब अंधेरा होता है तो वो रात के अंधेरे में, ठीक है, आग जलाना चालू करता है और वो जिस क्षेत्र में जाता है वहाँ पर जो पत्थर है उसमें लौह, अ, अयस्क के गुण पाए जाते हैं। तो वो ऐसे ही गुस्से से उस पत्थर को आग में फेंक देता है और सुबह जब उठता है तो देखता है कि वो गलकर लोहा का रूप धारण कर लिया है। इस प्रकार से इनकी उत्पत्ति हुई, ऐसा माना जाता है, किंवदंती कहानी है ये, ठीक है। तो ये गोड़ों की एक शाखा है।
साथ ही इनका जो वंश है वो पितृवंशी और पितृसत्तात्मक होता है, मतलब <clears throat> पितृवंशी शासन चलेगा और पितृसत्तात्मक पिता का ही शासन होगा। जैसे कि इसका मतलब ये है कि वधू जो है वो वर के घर ब्याह कर आएगी और साथ ही पीढ़ी दर पीढ़ी वर का ही उसका नाम आ, मतलब वर के ही घर आकर रहेगी और उसी के पीढ़ी दर पीढ़ी वह इनका परिवार चलते जाएगा। ठीक है, तो पितृवंशी और पितृसत्तात्मक होता है इनका परिवार। साथ ही लौह पत्थर जिसे आयरन ओर कहते हैं को अग्नि में तपाकर या गलाकर उपकरण बनाकर आजीविका चलाने के कारण यह अगरिया कहलाए। क्या कहलाए? अगरिया, आग में गलाने वाले। किसको? लौह लौह अयस्क को। तो सरगुजा क्षेत्र में इन्हें असुर भी कहते हैं, असुर अगरिया कहते हैं। सरगुजा क्षेत्र में इन्हें क्या कहते हैं? असुर अगरिया कहते हैं। और लोहे के आगे में आग में डालकर लौह पत्थर को, आयरन ओर को गलाकर ये उपकरण बनाने के कारण और अपनी आजीविका चलाने के कारण इन्हें अगरिया कहा जाता है। इनके प्रमुख लोक नृत्य सभी मानक बुक से तैयार किया गया है। मैं जो भी कंटेंट इसमें बनाता हूँ जनजातियों के सभी मानक बुक का है, दो मानक बुक को मिलाकर यह तैयार किया गया है। इसको ऑथेंटिक मान सकते हैं, मानना ही है आपको। ठीक है, चलिए देखते हैं लोक नृत्य। कर्मा नृत्य दिवाली में पड़की नृत्य एवं विवाह में विवाह नाचा ये लोग करते हैं लोक नृत्यों में। लोक पर्व में नवाखानी, दशहरा, दिवाली, होली, कर्मा पूजा एवं दशहरा में लोहासुर को काले मुर्गे की बलि चढ़ाते हैं, ये इनके त्यौहार हैं। तो लोहासुर जो इनका देवता है उनको काले मुर्गे की जली बलि चढ़ाते हैं, ये लोक पर्व है इनका। किस अवसर पर? दशहरे के अवसर पर। अब देखते हैं लोकगीत। लोकगीति में ये लोग कर्मा गीत, ददरिया गीत, सुवा गीत, विवाह गीत, फाग गीत एवं भजन आदि गायन करते हैं लोकगीतों में। विवाह, अब विवाह की बहुत सारी पद्धतियां हैं, जैसे सभी विवाहों में मैं सुख भरना बताया हूं। सुख प्रथा क्या होता है? जब वर वधु को ब्याह कर लाता है तो वर के जो पिता हैं वो वधु के पिता या फैमिली वाले को चावल, दाल, गुड़, कपड़ा, वस्त्र वगैरह दान करते हैं, जिसे सुख प्रथा कहते हैं। बाकी जनजातियों में सुख बोलते हैं, इनमें उसे खर्ची कहते हैं। क्या कहते हैं? खर्ची। ठीक है, वो एक प्रकार की वधु धन प्रथा है। ठीक है, तो इसमें जो वधु धन प्रथा है वो है खर्ची। तो खर्ची एक प्रकार की वधु धन प्रथा है। इसमें क्या होता है, वर के जो पिता होते हैं वो वधु के पिता को चावल, दाल, हल्दी, तेल, गुड़, कपड़ा आदि दान करते हैं, इसे बोलते हैं खर्ची। बाकी जनजातियों में सुख बोलते हैं, कई सारी जनजातियों में सुख बोलते हैं, इसमें खर्ची कहा जाता है उसे। ठीक है, नोट पॉइंट क्या है सबसे इंपॉर्टेंट, इस जनजाति में उड़द दाल का बहुत ही महत्व है, बहुत ही महत्व है। ठीक है, किसका? उड़द दाल का। आज टेलीग्राम में इस, इसी क्वेश्चन को मैं पूछा था। सभी मानक सोर्स से तैयार किए गए हैं, ऑथेंटिक सोर्स से सभी तैयार किए गए भाई। अब देखते हैं <clears throat> अन्य विवाह की पद्धतियां में घर जमाई, गुरावट विवाह, मामा या बुआ की लड़की से विवाह, ढुकू जिसे घुसपैठ विवाह कहते हैं, उड़रिया जिसे सपलायन विवाह कहते हैं, इसके अलावा चूड़ी पहनाना, ठीक है, विधवा विवाह, विधवा विवाह को चूड़ी पहनाना कहते हैं, ये भी प्रचलित है इस जनजाति में। व्यवसाय, अब व्यवसाय देखते हैं इस जनजाति का, तो लौह अयस्क से लोहे के सामान बनाना, जंगली तेंदुपत्ता, महुआ, गुल्लू, कंदमूल एकत्र करना, कुछ जिनके पास कृषि भूमि है वो कृषि करते हैं, ठीक है, एवं मछली पकड़ना इनका प्रमुख व्यवसाय है। यही इनके प्रमुख व्यवसाय है। क्या क्या? लोहे के अयस्क से लोहे के सामान बनाना, उन्हें विक्रय करना, जंगली तेंदुपत्ता, महुआ, गुल, गुल्ली, कंदमूल एकत्र करना, कुछ जिनके पास कृषि भूमि है वो कृषि करते हैं और साथ ही मछली पकड़ने का काम भी करते हैं। अब इनकी दो उपजातियां हैं, ठीक है। आज भी इस क्वेश्चन को भी आज मैं पूछा हूँ टेलीग्राम में, साथ ही यूट्यूब के कम्युनिटी वाले सेक्शन पे भी जाके डाला हूँ, कम्युनिटी में जाकर देख सकते हैं कि पत, इनकी दो उपजातियां हैं, पथरिया अगरिया और खुटिया अगरिया। अब ये नाम कैसे पड़ा? लोहे के पत्थर पर रखकर, ठीक है, हथौड़ी से पीट पीट कर उपकरण बनाते हैं। जो जो आयरन ओर रहता है ना, लोहे के अयस्क रहते हैं, उन्हें <clears throat> लोहे के पत्थर पर रखकर हथौड़ी से पीट पीट कर उपकरण बनाते हैं, इसलिए इनको पथरिया अगरिया कहते हैं। पत्थर में रखकर पीटते हैं इसलिए। खुटिया अगरिया, लोहे को खूंटी पर रखकर पीट कर उपकरण बनाते हैं, तो खूंटी पर रखकर उपकरण बनाते हैं इसलिए इन्हें खुटिया अगरिया कहते हैं, ठीक है। कुल मिलाकर आग आग में लोहा गलाने का काम ही ये करते हैं। अब देखते हैं मृतक संस्कार, ठीक है। तो इनके में मृतक संस्कार क्या क्या है ये हम देख लेते हैं। तो मृतक सरकार में ये मृत्यु होने पर दफनाते हैं शव को। क्या करते हैं? शव को दफनाते हैं। तीसरे दिन तिजनावन मनाते हैं और दसवें दिन मृत्यु भोज रखते हैं, ठीक है। साथ ही महुआ वगैरह शराब का जो सेवन होता है वो त्यौहार के अवसर पर भी ये कराते हैं। दसवें दिन का मृत्यु भोज होता है, तीसरे दिन तिजनावन होता है और मृतक मृत्यु होने पर ये दफनाते हैं शव को। अधिकतर जनजातियां शव को दफनाती है, याद रखेंगे। अब इनके देवो देवता को हम देखते हैं तो बूढ़ा देव लोहासुर है ना, जिसको काले मुर्गे की बलि देकर प्रसन्न करते हैं, लोहासुर, ठाकुर देव, दुल्हा देव, बाघ देव, जोगनी, घुरला पाट, सूर्य, चंद्रमा, सर्प, नदी, पहाड़ आदि सबको भी मानते हैं ये, ठीक है। इसके अलावा जनजाति में जनजाति पंचायत होता है, प्रत्येक जनजाति में, प्रत्येक गांव में जनजाति पंचायत होता है। इस पंचायत का प्रमुख जो होता है गोटिया होता है। क्या होता है? गोटिया, तो है ना, गोटिया। तो जनजाति पंचायत होता है, इनका प्रमुख गोटिया होता है। हर हर जनजाति में जनजाति पंचायत होता है जिनका प्रमुख होता है, उनको याद करना है, वो क्वेश्चन पूछा जाता है। पेय में ये महुआ से बना शराब पीते हैं, ठीक है, महुआ से बना शराब का ये सेवन करते हैं। इसके अलावा जैसे प्रसव के दौरान जब शिशु की संतान उत्पत्ति होती है, ठीक है, तो उसके नाल को काट कर जमीन में गड़ाने का भी परंपरा है। सभी जनजातियों में ज़मीन में गड़ाने का परंपरा है। और तय तय जो सीमा है, आयु सीमा, उससे थोड़े कम उम्र में ही इनकी शादी हो जाती है, इनका विवाह हो जाता है। ये भी सभी जनजातियों में प्रचलित है, ठीक है। बाकी उपकरण जो क्या बोलना चाहिए, महिलाएं जो वस्त्र और बाकी चीज़ें जो धारण करती हैं, ठीक है, आभूषण वगैरह, उसको अलग से एक, एक वीडियो बनाकर मैं डालूंगा, ठीक है। तो इस प्रकार अगरिया जनजाति का यह सार संग्रह है मानक पुस्तक का, इससे आगे कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा अगरिया से, ठीक है। तो ये पूरे मानक पुस्तक का सा-, सार संग्रह है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं, साथ ही मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ें, वीडियोज़ को शेयर कीजिए और लाइक भी करें। धन्यवाद। आपको इसमें मुख्य रूप से दो बिंदु याद करना है। मुख्य रूप से दो बिंदु ये है कि ये इस जनजाति में उड़द दाल का महत्व बहुत ज़्यादा है, साथ ही इनकी दो उपजातियां पथरिया अगरिया और खूटिया अगरिया, ये दोनों बिंदु को ना आप नहीं भूलेंगे, है ना, मत भूलें। बाकी सब लगभग लगभग मिलते जुलते हैं, ठीक है। और लोहा अयस्क वगैरह का काम करते हैं ये। खर्ची प्रथा को मत भूलिएगा, ठीक है। खर्ची जो वधु धन है जिसमें वर के पिता वधु के पिता को चावल, दाल, हल्दी, तेल, गुड़ आदि का दान करते हैं, ये खर्ची कहलाता है। बाकी जनजातियों में इसको सुख भरना कहते हैं। क्या कहते हैं? सुख भरना, ठीक है। तो सुख प्रथा कहा जाता है। इस प्रकार से ये जनजाति यहीं पर खत्म होती है।